नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे FIR, चार्जशीट और Zero FIR में क्या अंतर होता है। FIR का फुल फॉर्म होता है First Information Report. इसे हिंदी में प्रथम सूचना पत्र भी कहा जाता है और शॉर्ट में इसे प्राथमिकी भी कहा जाता है। ठीक है, तो FIR चार्जशीट में हम लोग आज अंतर जानेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं FIR या फिर प्रथम सूचना पत्र या फिर यूँ कहें तो प्राथमिकी किसे कहते हैं। तो किसी भी तरह की आपराधिक घटना जैसे चोरी, डकैती, लूट, मार, हत्या, बलात्कार, इन सब जैसे किसी भी घटना का शिकायत करने जब कोई पुलिस स्टेशन में जाता है, थाने में जाता है, तो वहाँ वह पुलिस को कुछ सूचनाएं उपलब्ध कराता है, जैसे कि वह घटना कितने बजे के लगभग में हुई, किस स्थान पे हुई, ठीक है, कितने अपराधी कितने की संख्या में थे, वो किस तरह के गाड़ी में आए थे, क्या उसे किसी पे शक है। तो यह जो सूचनाएं या फिर यह जो इन्फॉर्मेशन वो पुलिस को उपलब्ध कराता है, इसी इन्फॉर्मेशन को कहा जाता है First Information Report. शॉर्ट में इसे FIR कहा जाता है, हिंदी में इसे प्राथमिकी कहा जाता है। तो यह हो गया FIR. उदाहरण के लिए समझिए, मान लीजिए एक कोई सोहन नाम का लड़का है, ठीक है, वह कहीं जा रहा था, रास्ते में उससे किसी सुनसान जगह पे कुछ अपराधी आते हैं, उसके मोबाइल छीन लेते हैं, उसके पैसे छीन लेते हैं। तो वह पुलिस स्टेशन में जाएगा, पुलिस स्टेशन में जाएगा, पुलिस को वह यह बताएगा कि किस घटना स्थल पे उसके साथ छीन छोड़ हुई है, ठीक है, अपराधी कितने की संख्या में थे, वो किस तरह की गाड़ी में आए थे। तो यह जो सूचनाएं उपलब्ध कराएगा पुलिस को, यही सूचनाएं जो है वह प्रथम सूचना पत्र या फिर First Information Report या फिर FIR कहलाता है। ठीक है, तो यह हो गया FIR. अब हम लोग जानते हैं चार्जशीट के बारे में। तो शिकायतकर्ता जो कंप्लेन लिखवाने गया था वह FIR पुलिस के पास लिखवा दिया। अब पुलिस जो है वह मामले की छानबीन करेगी, वह घटना स्थल पे जाएगी, वहाँ मौजूद लोगों से पूछताछ करेगी, ठीक है, उसके बाद में अगर सीसीटीवी फुटेज है तो सीसीटीवी फुटेज को निकालेगी, इसके आधार पे वह गिरफ्तार करेगी, ठीक है, अपराधी को। अब अपराधी को गिरफ्तार करने के बाद में जो है वह गवाहों को इकट्ठा करेगी, सबूत इकट्ठा करेगी, ताकि वह कोर्ट में जो है वह अपराधी के अपराध को जज साहब के सामने साबित कर सके। तो वह जो अपराधी के खिलाफ जो वह सबूत और गवाह इकट्ठा करती है, तो इसके आधार पे वह एक रिपोर्ट तैयार करती है पुलिस, और इसी रिपोर्ट को जो है चार्जशीट कहा जाता है। वैसा रिपोर्ट जो पुलिस को अपराधी के खिलाफ जज साहब के सामने पेश करना होता है जिस रिपोर्ट को, उसी रिपोर्ट को चार्जशीट कहा जाता है। तो यह हो गया FIR और चार्जशीट। अब जानते हैं कि आखिर Zero FIR क्या होता है। तो देखिए, हर थाना या फिर जितने भी पुलिस स्टेशन होता है उसका अपना एक एरिया बांटा होता है, ठीक है, वह उसी एरिया में हुए क्राइम की जांच जांच पड़ताल करता है या फिर छानबीन करता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि किसी कारणवश जो है वह पुलिस, मान लीजिए किसी के साथ कोई घटना हुई है, ठीक है, तो वह अपने नज़दीकी पुलिस स्टेशन में FIR दर्ज न करा के किसी कारणवश किसी अन्य क्षेत्र के पुलिस स्टेशन में जाकर के वह FIR दर्ज कराता है, तो इसी को जो है Zero FIR कर कहा जाता है, क्योंकि जिस पुलिस स्टेशन में उसने FIR दर्ज कराया है वह पुलिस विभाग जो है, वहाँ का पुलिस विभाग वह नज़दीकी पुलिस स्टेशन में इस FIR को ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है, ताकि जिस क्षेत्र के अंतर्गत, जिस थाने क्षेत्र के अंतर्गत वह घटना स्थल आता होगा, क्राइम प्लेस आता होगा, उस थाने में वह FIR को ट्रांसफ़र कर देता है। इसी को जो है वो Zero FIR कहा जाता है। एक एग्जाम्पल से समझिए, मान लीजिए किसी के साथ जैसे पटना में कोई घटना हो, ठीक है, और वह FIR पटना में न दर्ज करा करके किसी भी कारणवश वह हाजीपुर के किसी पुलिस स्टेशन में वह FIR दर्ज कराता है, तो ऐसे FIR को Zero FIR कहा जाएगा। तो यह हो गया आपका FIR, चार्जशीट और Zero FIR में अंतर, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।